Hello my dear 7th class students, आपकी बुक का chapter नंबर फोर्थ जो है हमारा कंटिन्यू है। आ, इसका हम आज आपके साथ शेयर करेंगे पार्ट नंबर फोर्थ। वीडियो का पार्ट नंबर फोर्थ लेकर आए हैं हम आपके लिए। वीडियो के जो फर्स्ट वन, टू एंड थ्री पार्ट्स हैं उसमें आप, आप देखोगे कि इस chapter की General introduction, जो क्लिनिकल Thermometer, लेबॉरेटरी Thermometer, वो सब कुछ हमने आपके साथ डिस्कस कर लिया है। तो चलो हम आज करते हैं स्टार्ट हमारा आज का टॉपिक। हमारा आज का टॉपिक है Transfer of heat. इसका मीनिंग क्या हुआ कि जो heat है उसका transfer कैसे हो रहा है, वो एक मीडियम से सेकंड मीडियम तक कैसे पहुंच रहा है। ठीक है, एक चीज़ जो गर्म है वो दूसरी को गर्म कैसे कर रही है। ठीक है, heat का transfer जो है वो कैसे हो रहा है, कौन, कौन सा इसमें प्रिंसिपल है, अ, किस पर, अ, कैसे ये प्रोसीड कर रहा है। ठीक है, इस chapter में, इस टॉपिक में, Transfer of heat में, इस टॉपिक में हम इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलो करते हैं हमारा टॉपिक स्टार्ट। देखो students, you might have observed that a frying pan becomes hot when kept on a flame. आप देखते हो कि जो हमारा फ्राइंग पैन है, जो हमारा बर्तन है, जब हम उसे गैस की फ्लेम पे रखते हैं तो वो गर्म होने लग जाता है। ठीक है, गर्म हो जाता है। It is because the heat passes from the flame to the utensil. इसका मतलब क्या है कि जो heat है वो फ्लेम से कहाँ पहुँच गई, यूटेंसिल तक, मीन्स कि फ्लेम से बर्तन तक पहुँच गई है। ठीक है, When the pan is removed from the fire it slowly cools down. जब हम हमारे बर्तन को, हमारे पैन को क्या करते हैं, गैस में से उतार देते हैं, फायर से परे कर देते हैं, साइड में कर देते हैं, तब वो क्या होता है, स्लोली कूल्स डाउन, हौली हौली क्या होने लग जाता है, वो ठंडा होने लग जाता है। Why does it cool down? तो ये ठंडा क्यों हो रहा है, आपको पता है? अगर नहीं पता तो चलो देखते हैं। The heat is transferred from the pan to the surrounding. इसका मतलब क्या है कि जो हमारा पैन है वो गर्म है, ठीक है, जब हमने उसे एनवायरनमेंट में रख दिया तो क्या हुआ, उसकी heat है जो वो transfer हो गई उसके सराउंडिंग एरिया में। ठीक है, जैसे कि, अ, देखो स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पे एक डायग्राम जो है वो ड्रॉ करके आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। सपोज करो कि ये हमारा बीकर है, हमारा बर्तन है, ठीक है, इसके नीचे हमने ये कैंडल जाने की कोई भी गैस फ्लेम जो है हमने रखी हुई है। ये क्या कर रही है, अपनी heat जो है फ्लेम उसके साथ टच हो रही है तो उसके, उसको क्या हो रहा है, वो, अ, heat दे रही है। ठीक है, heat यहाँ से यहाँ तक पहुँच रही है।
तो transfer हो गया जी heat का, इस सोर्स से यहाँ पे heat जा रही है, रीच कर रही है वो वहाँ पे, ठीक है। तो ये भी क्या हो गया, heat का transfer हो गया। तो ये क्या करेगा, heat को ले रहा है, ठीक है, heat को लेगा तो क्या हो जाएगा, हॉट हो जाएगा, ठीक है। सेकंड केस में देखो कि हमने हमारे बर्तन को उसमें से उतार कर ऐसे रख दिया नॉर्मल टेम्परेचर पे, तो आप देखोगे कि ये स्लोली स्लोली ठंडा हो जाएगा, कूल डाउन हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है, इसमें जो heat है, ठीक है, वो क्या हो रही है, इन्वायरमेंट में जा रही है। देखो मैंने सिंबल्स के साथ समझाने की कोशिश की है कि जो heat है वो बाहर जा रही है, बाहर जाएगी तो इन्वायरमेंट में चली जाएगी, तो यहाँ से भी क्या हो गया, heat का transfer हो गया, heat इस सोर्स से बाहर जा रही है, ठीक है। जैसे यहाँ पे इस सोर्स से अंदर जा रही है तो यहाँ से इस सोर्स से बाहर जा रही है, तो ये भी क्या हो गया, transfer of heat हो गया। तो यहाँ पे ये ठंडा हो जाएगा और यहाँ पे ये हॉट हो जाएगा, ठीक है। आई थिंक आपको समझ आ गया होगा। So you can understand that in both cases the heat flows from a hotter object to a colder object. आप देख सकते हो कि इन दोनों केसेस में क्या हो रहा है, heat का flow हो रहा है हॉटर गर्म ऑब्जेक्ट से ठंडे ऑब्जेक्ट तक, ठीक है। ये मैंने इसको इसमें आपको समझा दिया है। In fact in all cases that flows from a hot object to a colder object. हम देख सकते हैं कि इनफैक्ट ऑल केसेस में क्या होता है कि जो heat का transfer है वो हॉट टू कोल्ड ही होता है। सभी केसेस में होता है, हॉट टू कोल्ड ही चला जाता है। वो जो चीज़ है वो गर्म से ठंडी होएगी, ठीक है, ठंडी से गर्म नहीं हो जाएगी। हाँ, होता है नॉर्मल टेम्परेचर का इफ़ेक्ट पड़ता है कि ठंडे से गर्म हो जाती है चीज़, लेकिन उसमें इतना ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि अभी हम इसमें हमारे इस टॉपिक में हम डिस्कस कर रहे हैं heat के बारे में। तो heat तो जो क्या है, हॉट टू हॉट भी हो सकती है और हॉट टू कोल्ड भी हो सकती है, ठीक है। तो इसमें ज़्यादातर transfer जो होता है वो हॉट ऑब्जेक्ट टू कोल्ड, जो हॉट गर्म ऑब्जेक्ट है वो ठंडे को मिलेगा तभी तो जो ठंडे वाला है वो गर्म हो जाएगा, ठीक है। तो इनफैक्ट ऑल केसेस में heat का flow क्या होता है, hot object to colder object. How does heat flow, जो heat है वो कैसे flow करती है, लेट्स इन्वेस्टिगेट। इस चीज़ को हम इन्वेस्टिगेट करते हैं हमारी एक एक्टिविटी के साथ। तो चलो देखते हैं एक्टिविटी 4.6। देखो स्टूडेंट्स, एक्टिविटी में टेक ए रोड और a flat flat strip of metal. आपने क्या करना है कि एक रोड ले लेनी है आयरन की, मेटल की, या फिर एक फ्लैट स्ट्रिप, स्ट्रिप ले लो, ठीक है, से एल्यूमिनियम और आयरन। जी आपने एल्यूमिनियम की या फिर आयरन की लेनी है। एल्यूमिनियम एंड आयरन की ही क्यों लेनी है, क्यों? क्योंकि ये दोनों क्या करती हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करती है, अपने में से पास ऑन होने देते हैं, ठीक है। Fix small few small pieces on the rod. आपने क्या करना है, उसको स्मॉल पीसेस को, अ, फिक्स कर देना है, ठीक है। These pieces Shown be at nearly equal distance. आप देख सकते हो यहाँ पे इक्वल डिस्टेंस पे क्या है, ये पीसेस शो किए गए हैं, ठीक है। ऐसे हमने इसको अरेंज फिक्स कर लेना है, ठीक है। Clamp the rod to a stand. If you don't find a stand, you can put one end of the rod in a between bricks. आपने क्या करना है कि उसका, वैसे तो इनको डिफरेंट डिफरेंट साइड्स में हमने ऐसे जो ईंटों के साथ ऐसे रखना है, उसकी आयरन की जो हमारी मेटल की जो स्ट्रिप है, ठीक है, या फिर रोड है, उसको ऐसे हमने टू एट ईंटों के बीच में ऐसे रख देना है, ठीक है। Now the other end of the rod and rod and observe. आपने बस सिंपल इसमें इतना ही है, देखो कि ये हमारी दो जो हैं वो ईट ईंटों के बीच में हमने हमारी जो आयरन की या फिर एल्यूमिनियम की जो रोड है वो रख दी है। इस पे हमने वैक्स को यूज़ किया है, ठीक है। डिफरेंट पीसेस में इक्वल डिस्टेंस में हमने वैक्स को यहाँ पे लगा दिया है, उसके पीसेस को फिक्स कर दिया है, ठीक है। उसके बाद में हमने क्या करना है, आप देख रहे हो कि यहाँ पे ना कैंडल रखी हुई है, लेट्स सी, कैंडल रखी हुई है। जो कैंडल है वो यहाँ से heat को यहाँ पे दे रहा है, ठीक है। तो ये एक सोर्स हो गया ना heat का, ये heat को इस रोड में टच कर रहा है, इस, इस सोर्स से heat जो है वो रोड को मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ से आप देख रहे हो कि यहाँ पे जो वैक्स थी वो क्या हो गई, पिघल गई है, ठीक है, वो मेल्ट हो गई और मेल्ट होके वो नीचे गिरने लगी। इसका मतलब क्या है कि heat यहाँ से यहाँ तक transfer हो गई है, ठीक है। उसके बाद में देखो कि यहाँ वाली वैक्स जब कम्प्लीटली मेल्ट होके गिर गई, उसके बाद में जो नेक्स्ट वाला पीसेस है वो भी मेल्ट होना शुरू हो गया, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ से heat का transfer यहाँ तक हो गया। अगर हम देखा जाए, हम देखें कि इसका जो सोर्स है, सोर्स से heat का transfer यहाँ पे हुआ और यहाँ से देखो heat, ये सोर्स है, सोर्स से transfer यहाँ पे हुआ heat का, और यहाँ से transfer जो है वो ऐसे ऐसे आगे कंटिन्यू हो रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे वैक्स जो है वो मेल्ट हो होके नीचे गिर रही है, ठीक है। इसमें भी आगे यही लिखा हुआ है, what happen to the wax pieces, these pieces began to fall. What fall the first? Do you think that he that heat transfer from End nearest flame to the other end. तो इन केसेस में भी, इन क्वेश्चंस में भी हमने, इन्होंने यही हमसे पूछा है कि जब आपने देखा कि जो वैक्स के जो पीसेस हैं वो कहाँ से फॉल होने शुरू हो गए, ठीक है, तो कौन सा जो है वो फर्स्टली नीचे फॉल हुआ, नीचे गिरा, पिघल के मेल्ट होके नीचे गिरना शुरू हुआ। आप इसके बारे में क्या सोचते हो कि ये प्रोसेस एंड तक जाएगी? ऑफ कोर्स जाएगी, क्योंकि जो heat का transfer है वो सोर्स टू पूरी रोड तक ही जाएगा, क्योंकि जो रोड है वो जो है कंडक्ट कर रही है इलेक्ट्रिसिटी को, ठीक है। तो जो उसके पास वाला होगा फर्स्ट पीस वो पहले मेल्ट कर जाएगा, जो लास्ट वाला है वो लास्ट में मेल्ट करेगा, क्योंकि जो heat का transfer है वो उसका डिस्टेंस जो है ट्रैवल करने में उसको टाइम लगेगा, ठीक है। इस करके जहाँ पर डिस्टेंस कम है वो पहले मेल्ट हो जाएगा। आगे देखो, the process by which heat transfer from the hotter end to the colder end of a object is known as conduction. Means कि उस प्रोसेस को जिसमें heat का transfer हो रहा है गर्म ऑब्जेक्ट से ठंडे ऑब्जेक्ट तक, ठीक है, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? कंडक्शन। और जो heat को कंडक्ट कर रहा है, ले रहा है, जैसे हमारे पास ये आयरन की जो रोड है या एल्यूमिनियम की जो रोड है, ठीक है, वो क्या होगी? वो कंडक्ट कर रही है उस चीज़ को, ठीक है, वो उसको कंडक्ट कर रही है। लेकिन इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे कि जो heat यहाँ से यहाँ तक पहुँच रही है उसको क्या बोलेंगे हम? कंडक्शन, ठीक है। transfer हो रहा है heat का गर्म ऑब्जेक्ट से hotter end to the colder end, गर्म एंड से ठंडे एंड तक जो है transfer हो रहा है heat का, इस प्रोसेस को हम बोलेंगे conduction. In solids generally heat is transferred by the process of conduction. Generally जो हमारे सॉलिड सब्सटेंसेस होते हैं उनमें जो heat का transfer होता है वो कंडक्शन की प्रोसेस के थ्रू ही होता है, ठीक है। Do all substances conduct heat easily? क्या सभी सब्सटेंस जो हैं वो इजीली कंडक्ट कर पाएँगे heat को? You must have observe that the metallic pan for cooking has a plastic or wooden handle. Can you lift a hot pan by holding it from the handle without getting hot? Hurt? इसमें इन्होंने यही बोला कि जो आप इस चीज़ के बारे में आपको क्या पता है, क्या सभी जो सब्सटेंसेस होते हैं वो heat को इजीली कंडक्ट कर पाएँगे? नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर हम देखें कि जो कुकिंग हमारे बर्तन होते हैं, ठीक है, पैन होते हैं जो हम कुकिंग पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, उनके जो हैंडल्स होते हैं वो या तो फिर प्लास्टिक के होते हैं या फिर वुडन के होते हैं। आप सोच सकते हो कि अगर वो, वो भी इस heat को कंडक्ट करे तो आप उसे ऐसे होल्ड करके ऐसे पकड़ के रख सकते हो कि आपको उसमें से कोई नुकसान नहीं होगा। नुकसान होगा ना आपको। इसका मतलब क्या है कि जो सभी सब सॉलिड सब्सटेंस हैं वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते, सॉरी heat को कंडक्ट नहीं करते। ठीक है, इसके, इसको हम एक एक्टिविटी के थ्रूली भी जो है अंडरस्टैंड करते हैं। हमारी बुक की एक्टिविटी है नेक्स्ट 4.7, तो चलो देखते हैं। तो देखो स्टूडेंट्स हमारी activity, heat water in a small pan और ए बीकर। हमने क्या करना है, सबसे पहले वाटर को लेना है, एक स्मॉल पैन में, बर्तन में ले लो या फिर एक बीकर में ले लो, ठीक है, उसे गर्म करना है हमने। Collect some articles like, uh, such as steel spoon, plastic scale, pencil and divider. आपने क्या करना है, कुछ आर्टिकल्स, कुछ सामान को इकट्ठा करना है जिसमें स्टील का स्पून ले लो, प्लास्टिक स्केल ले लो, पेंसिल ले लो, डिवाइडर ले लो, ठीक है। उसके बाद में क्या करना है आपने, dip one end of the each of these articles in hot water. इनका वन एंड जो है आपने, जो हमने बीकर में गर्म पानी लिया था उसमें इसको डिप कर देना है, ठीक है। डिप करने के बाद में क्या करना है, wait for a few minutes. आपने कुछ, अ, मिनट्स के लिए क्या करना है, वेट करना है। कुछ टाइम वेट करने के बाद टच द अदर एंड। आपने क्या करना है, उसका फर्स्ट वन एंड जो था आपने गर्म पानी में उसको डिप करके रख दिया, ठीक है। उसके बाद में कुछ टाइम, कुछ मिनट्स के बाद देखना, टच द अदर एंड, आपने उसके जो सेकंड वाला एंड है उसको टच करो। Enter your observations in table 4.3। And जो आपकी ऑब्जर्वेशन आई आपने देखा प्रैक्टिकली कि क्या हुआ, उसको टेबल 4.3 में लिख लो। तो देखो स्टूडेंट्स, ये है हमारा टेबल 4.3 जिसमें हमारे पास थ्री, थ्री कॉलम्स हैं। फर्स्ट आर्टिकल्स आपने कौन सा मटेरियल लिया है, material which, uh, with which the article is made of, किस मटेरियल से वो बना हुआ है, does, uh, the other end get hot और नॉट, उसका अदर है एंड जो है वो heat को कंडक्ट कर रहा है, गर्म हो रहा है या फिर नहीं। जैसे इन्होंने फर्स्ट एग्जांपल जो है हमें स्टील की बताई गई है, स्टील, अ, स्टील स्पून इन्होंने हमें बताया कि इन्होंने उसके साथ किया, किस चीज़ से बना हुआ है, वो मेटल से बना हुआ है, क्या वो heat को कंडक्ट कर पा रहा है, हॉट हो रहा है, तो इन्होंने बोला कि यस। सेकंड ऑब्जर्वेशन आप अपने अकॉर्डिंगली कोई भी कर सकते हो, मैं भी आपको करके एक दिखा देती हूँ।
देखो स्टूडेंट्स, मैंने जो हमें इन्होंने स्टार्टिंग में बोला था कि ये वाले आर्टिकल्स आप कलेक्ट कर लो, मैंने उनकी एग्जांपल ही ले ली। इन्होंने स्टील स्पून लिया तो मैंने बोला कि चलो हम प्लास्टिक स्केल ले लेते हैं, ठीक है। स्टील स्पून जो है वो मेटल से बना हुआ है, प्लास्टिक स्केल जो है वो नॉन मेटल से बना हुआ है। जो स्टील स्पून है वो गर्म हो रहा है, उसका अदर एंड वो गर्म होगा भी, आप देख सकते हो करके, ठीक है। जो प्लास्टिक स्केल है उसका जो अदर एंड है वो गर्म नहीं होगा क्योंकि वो नॉन मेटल से बना हुआ है, वो heat को कंडक्ट नहीं करेगा, ठीक है। इसके बारे में भी हम पढ़ते हैं आगे। तो देखो स्टूडेंट्स, या material which allow heat to pass through them easily are called are conductors of heat, ठीक है। जो मटेरियल क्या करते हैं, heat को इजीली पास थ्रू होने देते हैं अपने में से, अपने में से बोलते हैं कि चले जाओ, ठीक है, अपने में से पास ऑन होने देते हैं, उनको बोलते हैं कंडक्टर्स ऑफ heat, ठीक है। For example aluminium, iron and copper, ये सारी एग्जाम्पल्स हैं एल्यूमिनियम, आयरन एंड कॉपर। किसकी एग्जाम्पल्स हैं? कंडक्टर्स की। जो मटेरियल अपने में से, अ, heat को पास ऑन होने देते हैं इजीली, उनको हम बोलते हैं कंडक्टर। जिस प्रोसेस में वो पास ऑन हो रही है, heat का transfer हो रहा है, उस प्रोसेस को हम बोलेंगे कंडक्शन, ठीक है। एग्जाम्पल्स कौन सी हैं कंडक्टर्स की? एल्यूमिनियम, आयरन एंड कॉपर। आगे देखो, the material which don't allow heat to pass through them easily are poor conductor of heat such as plastic and wood, ठीक है। जो मटेरियल्स अपने में से heat को पास नहीं होने देगा वो क्या होगा? पुअर कंडक्टर ऑफ heat, वो पुअर हो जाएगा कंडक्टर, वो heat को नहीं पास ऑन होने, होने देगा या फिर बहुत ही कम होने देगा, ठीक है। Poor conductors are known as insulators. वैसे तो जो पुअर कंडक्टर होते हैं उनको स्पेसिफिकली यूज़ किया जाता है कि जो अपने में से थोड़ी बहुत ही heat को जो है वो पास ऑन होने देते हैं, ठीक है। लेकिन जो इंसुलेटर्स होते हैं वो बिल्कुल ही heat को अपने में से पास नहीं होने देते, ठीक है। तो आपको ये तो पता चल गया कि जो अपने में से heat को पास ऑन होने देते हैं उनको बोलते हैं कंडक्टर, जो अपने में से heat को नहीं, बिल्कुल ही नहीं पास होने देते उनको बोलते हैं इंसुलेटर, जो थोड़ी बहुत पास ऑन होने देते हैं वो होते हैं पुअर कंडक्टर ऑफ heat, ठीक है। एग्जाम्पल्स कौन सी हैं? प्लास्टिक एंड वुड, ठीक है। आई होप आपको ये समझ आ चुका होगा।
उसके आगे देखो, the water and air poor conductor of heat, then how does the heat transfer take place in the substances. हमें पता है कि जो वाटर एंड एयर है वो पुअर कंडक्टर ऑफ heat है, ठीक है। इनमें से heat, अ, जो है वो पास ऑन हो सकती है लेकिन बहुत कम हो सकती है। फिर भी ये कैसे transfer कर लेते हैं heat को, तो चलो लेट्स फाइंड आउट। हम इसे फाइंड आउट करते हैं एक एक्टिविटी के थ्रू। तो चलो देखते हैं हमारी एक्टिविटी 4.8। तो देखो स्टूडेंट्स, हमारी activity, take a round bottom flask, ठीक है, fill it two third parts with water. हमने क्या करना है, एक राउंड बॉटम फ्लास्क ले लेनी है जिसकी, uh, जो, uh, बॉटम साइड है वो राउंड हो, ठीक है। उसे हमने two third part of water, उसका जो, अ, टू थर्ड पार्ट जो है उसमें हमने पानी को फिल कर लेना है। Place it on a tripod or make some arrangement to place the flask in such a way that you can heat it by placing a candle below it. और क्या करना है आपने, उसे ट्राइपॉड स्टैंड पे ऐसे प्लेस करना है, ऐसे रखना है कि आप नीचे उसके नीचे कैंडल को भी रख सको इजीली, ठीक है। Wait till the water in the flask is still. आपने तब तक आपने क्या करना है, उसको heat देनी है, ठीक है, वाटर को। Place, place a crystal of potassium permanganate at the bottom of flask gently using a straw. आपने क्या करना है, पहले पानी को राउंड बॉटम फ्लास्क में रख देना है, ठीक है। उसे हमने, अ, जो हमारी राउंड बॉटम फ्लास्क है उसमें हमने टू थर्ड पार्ट जो है पानी का ले लेना, उसमें डाल देना है, उसको गर्म करना है। और फिर क्या करना है, उसमें पोटाशियम परमैंगनेट के क्रिस्टल्स पा-, डाल देने हैं उसमें। Now heat the water by placing the candle just below the crystal. उसके बाद में क्या करना है, आपने उसके नीचे कैंडल को रखना है और फिर से उसको heat देनी है, ठीक है। आगे देखो, write your observations in your notebook and also draw a picture of what you observe. आपने क्या करना है, उसकी ऑब्जर्वेशन जो है उसको बुक में, अपनी नोटबुक में राइट डाउन कर लो एंड उसकी पिक भी जो है आप ड्रॉ करो, कर सकते हो। Uh, when water is heated the water near the flame gets hot. जब आप वाटर को गर्म कर रहे हो तो जो फ्लेम के पास वाला वाटर है, ठीक है, यानी कि यहाँ से उसको गर्म, हाँ, जो फ्लेम है वो मिल रही है, उसके पास वाला जो नियर होगा वाटर वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा। हॉट वाटर राइज अप, जो गर्म पानी होगा वो तो राइज करेगा ही, वो ऊपर आना शुरू होएगा, ठीक है। The cold water from the sides moves down toward the source of heat. जो ठंडा पानी होगा वो कहाँ जाएगा, वो जो सोर्स है ना heat का, जो हमारी कैंडल है वो बॉटम की साइड पे है, तो वो पानी जो होगा वो नीचे आना शुरू हो जाएगा। This water gets hot and rises. वो वाटर भी क्या करेगा, वो गर्म हो जाएगा, गर-, गर्म होना चाहेगा वो गर्म होएगा एंड राइज करेगा, वो भी ऊपर आना शुरू कर देगा।
And water from the sides move down. जो साइड्स का पानी होगा वो नीचे आना शुरू कर देगा। क्यों आएगा? क्योंकि वो ठंडा है, ठंडा होगा तो वो सोर्स की ओर जाएगा, ठीक है, वो गर्म होने के लिए जाएगा। The process continue till the whole water gets heated. ये प्रोसेस तब तक कंटिन्यू चलती रहेगी जब तक सारा पानी जो है वो heat नहीं हो जाता, गर्म नहीं हो जाता। The mode of heat transfer is known as convection. जो heat है transfer हो रही है इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे? कन्वेक्शन, जिसमें वाटर गर्म पानी जो है वो गर्म होके ऊपर जा रहा है, जो ठंडा पानी है वो ऊपर से नीचे आ रहा है, ठीक है, गर्म होने के लिए फिर राइज हो, गर्म होके वो ऊपर चला जाएगा। इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे? कन्वेक्शन, ठीक है। फर्स्ट तो ये देखो स्टूडेंट्स फिगर 4.9 convection of heat in water. आप देख सकते हो जो हमारी राउंड बॉटम फ्लास्क है, इसमें पोटाशियम परमैंगनेट के क्रिस्टल्स जो हैं वो डाले हुए हैं पानी में। वन थर्ड पार्ट इसका जो है पानी के साथ फिल किया गया है। ये होता है ट्राइपॉड स्टैंड होता है, जो हमारी वायर गॉज होती हैं। हम हमारे बीकर को डायरेक्टली heat नहीं देते, उसके लिए हम वायर गॉज को यूज़ करते हैं ताकि जो, जो heat है, ठीक है, वो डायरेक्ट हमारे बीकर को ना मिले, क्योंकि जो बीकर होते हैं ये ग्लास वगैरह के होते हैं, ये ब्रेक हो सकते हैं, टूट सकते हैं, ठीक है, इसीलिए हम वायर गॉज को यूज़ करते हैं। तो ये हमारा फ्लेम है, ठीक है, बर्नर है जिससे heat जा रही है। जो पानी बॉटम वाला होगा वो तो गर्म होके ऊपर चलना शुरू हो जाएगा, राइज करेगा। जो साइड्स वाला पानी होगा वो नीचे आ जाएगा, वो सोर्स की ओर गर्म होगा और फिर ऊपर चला जाएगा। इस प्रोसेस को हम बोलेंगे कन्वेक्शन। अभी उसके आगे देखो, how does the heat travel in air. तो जो heat है वो एयर में कैसे ट्रैवल करती है। In which direction does the smoke, तो जो स्मोक होती है, धुआँ होता है, वो किस डायरेक्शन में जो है वो मूव करता है, ठीक है, किस डायरेक्शन में जाएगा। इन सभी क्वेश्चंस के आंसर हम देखते हैं। The air near the heat sources source gets hot and rises. जो heat होती है, जो एयर होती है सोर्स के, सोर्स क्या है हमारे पास, चाहे वो बर्नर ले लो चाहे वो कैंडल ले लो, ठीक है, उसके अराउंड जो एयर होगी वो क्या होगी, हॉट होगी एंड राइज करेगी, वो ऊपर जाना शुरू कर देगी। The air from the sides comes in to take play take its places. वैसे ही है कि जो ये देखो स्टूडेंट्स, सपोज करो कि ये हमारी कैंडल है, ठीक है, इसके बिल्कुल ऊपर वाली साइड पे जो एयर होगी फ्लेम के साथ पास वाली जो एयर होगी वो गर्म होगी, ठीक है, वो गर्म होगी, हॉट होगी तो वो राइज हो जाएगी, वो ऊपर जाना शुरू कर देगी। लेकिन जो साइड वाली एयर होगी वो नीचे आएगी, ठीक है, वो डाउनवर्ड आएगी, सोर्स की ओर आएगी, सोर्स सोर्स की ओर आ जाएगी, कैंडल की ओर बढ़ेगी, उसके पास आना चाहेगी। तो यहाँ से जो एयर है वो यहाँ पे आ जाएगी।
यहाँ से वो सेंटर में आ गई, गर्म हो गई, गर्म होने के बाद वो भी क्या करेगी, ऊपर जाना शुरू कर देगी। तो ये प्रोसेस है। एयर की कौन सी डायरेक्शन है, किस डायरेक्शन में वो मूव करेगी एंड जो heat होती है एयर में वो कैसे transfer करती है। साइड में से ठंडी एयर आएगी, सेंटर में से गर्म होके ऊपर चली जाएगी। ठीक है, the following activity confirms this idea. हम एक एक्टिविटी करते हैं जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो देखो स्टूडेंट्स, हमारी एक्टिविटी 4.9, लाइट ए कैंडल। आपने क्या करना है, कैंडल को जगा लेना है। Keep one hand above the flame and one hand on the side of flame. आपने क्या करना है, एक हाथ को कैंडल की ऊपरली साइड है, जो टॉप साइड है उसके ऊपर देख रखना है एंड जो, अ, सेकंड वाला हैंड है उसको अपने साइड की फ्लेम की ओर रखना है। ठीक है। Do your hands feel equally hot? क्या आपके जो दोनों हैंड है वो आपको इक्वली गर्म फील हो रहे हैं? If not, which hand feels hotter? अगर नहीं हो रहे तो कौन सा हैंड है जो आपको गर्म, बहुत ज़्यादा गर्म फील हो रहा है एंड क्यों हो रहा है? इन क्वेश्चंस का हम आंसर देखते हैं। But be carefully, keep your hands at a safe distance from the flame so that they don't get burnt. अपने हैंड, अगर आप ये एक्टिविटी को परफॉर्म करना चाहते हो तो प्लीज़ केयरफुली करो। हमने सेफ रह के ही हमारी एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करना है, साइंस की एक्टिविटीज़ को एंजॉय करना है, ना कि कोई, अ, मुसीबत लेनी है हमने। ठीक है, तो साइंस के जो सारे प्रैक्टिकल्स होते हैं वो हमने बहुत ही ज़्यादा केयरफुली परफॉर्म करने होते हैं। तो चलो देखते हैं आगे। तो स्टूडेंट्स आप ये फिगर देख सकते हो, 4.10 transfer of heat by convection in air. ठीक है, ये कैंडल एक जगा के रखी हुई है, एक हैंड को इन्होंने साइड की ओर रखा हुआ है, जो सेकंड वाला है उसको टॉप अबव साइड रखा हुआ है। Notice that towards the top the, the air gets heated by convection. तो क्या नोटिस किया कि जो टॉप वाला हैंड है ना, हमने ऊपर वाला देखा, हमें वो गर्म फील हुआ, तो वहाँ पे heat का transfer जो कैसे हुआ, कन्वेक्शन के थ्रू। ठीक है, therefore the, therefore the hand above the flame feels hot, इसीलिए जो हमारा ऊपर वाला हाथ है वो गर्म फील करेगा। ठीक है, on the other side however there is a no convection and air does not feel as hot as the top. तो जो साइड वाला है वो उसके कंपैरिजन में ज़्यादा गर्म नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पे साइड्स पे क्या है, कन्वेक्शन नहीं हुई है। ठीक है, तो जो टॉप वाला है हमारा हाथ अबव साइड वाला है वो गर्म हो जाएगा, ये हॉट होगा, लेकिन ये लेस होगा, लेस हो, थोड़ा बहुत गर्म होएगा बट उससे बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। ठीक है, आगे देखो students, the people living a coastal area experience an interesting phenomena. During the day the land gets heat heater faster than the water. जो कोस्टल एरिया के अराउंड या फिर कोस्टल एरिया में रहते हैं लोग, वो इस चीज़ को बहुत एक्सपीरियंस करते हैं, इस फिनोमिने को, कि जब दिन होता है वहाँ पे, कोस्टल एरिया मीन्स कि जो समुंदर के आसपास रहते हैं, ठीक है, वो देखते हैं इस चीज़ को, वो एक्सपीरियंसली देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं कि जब दिन होता है तब क्या होती है, जो लैंड होती है gets heater faster than the water, जो रेत होती है वो बहुत जल्दी जो है वो गर्म हो जाती है, हॉट हो जाती है वाटर के कंपैरिजन में, ठीक है। The air over the land becomes hotter and rise up, जो लैंड के अराउंड जो एयर होती है वो गर्म हो जाती है एंड गर्म होके वो राइज अप हो जाती है, ऊपर चली जाती है, ठीक है। The cooler air from the sea rushes in toward the land to take its place. जो उसके आले दुआले की जो एयर होती है, ठीक है, वो क्या करती है, वो अर्थ की ओर, लैंड की ओर आती है। लैंड की ओर आके फिर क्या होती है, वो सेंटर में जब पहुँच जाती है तो फिर से वो गर्म हो जाती है। बहुत ज़्यादा गर्म होने के बाद क्या करती है, वो फिर राइज अप हो जाती है, ऊपर चली जाती है। The warm air from the land moves toward the sea, complete the circle. इसी तरह से ये सर्कल जो है वो कंप्लीट हो जाता है। आप देख सकते हो फिगर 4.11 में दिखाती हूँ आपको। ये देखो कि डे के टाइम क्या होता है एंड नाइट के टाइम, ठीक है। नाइट के टाइम ये सर्कल जो है वो रिवर्स हो जाता है। आगे देखो, the sea, the air from the sea is called sea breeze. जो एयर होती है जो सी से आती है, समुंदर से आती है, उसको बोलते हैं sea breeze. The sea, the cooler sea breeze, the wind of the houses in coastal area are made to face the sea. आप जो वहाँ पे हाउसेज होते हैं उनकी विंडोज़ के थ्रू सी को इजीली फेस कर सकते हो। At night it is exactly reverse. Night के टाइम यानी कि रात के टाइम जो प्रोसेस जो होती है वो एग्जैक्टली रिवर्स हो जाती है। The water cools down more slowly than the land. रात को क्या होता है, जो वाटर है वो बहुत, वो कम जो है ठंडा होता है, लेकिन जो लैंड होती है वो बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है। So the cool air from the land moves toward the sea. तो जो एयर होती है, ठीक है, सो द कूल जो ठंडी एयर होती है वो लैंड से कहाँ की ओर जाती है, समुंदर की ओर जाती है। This is called the land bridge. इसको क्या बोलते हैं, लैंड ब्रिज बोलते हैं, ठीक है।
उसके आगे देखो, when we come out in sun we feel warm. जब हम सन में बाहर निकलते हैं तो क्या होता है, हमें गर्म फील होता है, वार्म फील होता है। How does the heat from sun reaches us? तो जो सन की heat है वो हमारे तक कैसे रीच करी है, कैसे पहुँच रही है? It can not reach us by conduction और convection as there is medium such as air in most part of space between the earth and the sun. तो इसका मतलब क्या है कि जो हमें सन से heat मिल रही है, ठीक है, वो हमारे तक कैसे पहुँच रही है? ना ही तो वो किसी कंडक्शन के प्रोसेस के थ्रू पहुँच रही है हमारे तक, ना ही कन्वेक्शन की, ठीक है, वो एक एयर के मीडियम के थ्रू हमारे तक रीच कर रही है, जो किसके बीच में होता है, अर्थ के एंड सन के बीच जो एयर है उसके थ्रू ही हमारे तक जो हमारे पास हमारे तक जो उसकी heat है, ठीक है, सन की जो रेडिएशंस है, सन की जो लाइट है वो हमारे तक रीच करती है। ये फिगर भी देखो स्टूडेंट्स 4.11 सी ब्रिज एंड लैंड ब्रिज आप देख सकते हो कि डे टाइम में क्या होता है कि जो लैंड है वो बहुत जल्दी गर्म हो जाती है, ठीक है। गर्म होने के बाद में क्या होता है कि जो गर्म एयर होगी वो इजी से राइज अप करेगी, वो ऊपर की ओर चली जाएगी, ठीक है। तो जो अर्थ है, ठीक है, जो लैंड है, रेत है, वो जल्दी गर्म हो जाएगी, बट वाटर है उससे कम गर्म होगा, ठीक है। बट नाइट के टाइम में क्या होता है कि जो लैंड है वो बहुत जल्दी ठंडी हो जाती है, ठीक है। तो रात को वो प्रोसेस जो है पूरी टोटली रिवर्स होती है। ये इन दोनों में बताया गया है, ये सी ब्रिज दिखाया गया है और ये लैंड ब्रिज दिखाया गया है, ठीक है। आगे देखो, उसके आगे देखो, from the sun the heat comes to us by another process known as radiations. जो सन से हमें heat जो है मिलती है, ठीक है, वो किस प्रोसेस के थ्रू मिलती है उसको बोलते हैं हम रेडिएशन, ठीक है। वो रेडिएशन प्रोसेस के थ्रू हमारे तक रीच करती है, हमारे तक पहुंचती है। The transfer of heat by radiation does not require any medium. जो transfer हो रहा है सन की रेडिएशन जो है, लाइट जो है हमारे तक पहुंच रही है, उसको कोई भी मीडियम नहीं चाहिएगा, चाहिए होता। It can take place whether as medium as is present और नॉट। अगर कोई मीडियम प्रेजेंट है तो भी ठीक है, अगर नहीं प्रेजेंट है तो भी ठीक है। ये without any specific requirement of medium it can reach easily, ठीक है, इजीली वो रीच कर सकता है। When we sit in front of a room heater we get heat by this process. जब हम किसी हीटर के फ्रंट में बैठ, बैठते हैं, ठीक है, किसी रूम में कोई हीटर लगा उसके फ्रंट में बैठो तो आप इस चीज़ को देख सकते हो, ठीक है, आपको heat मिलेगी। क्यों मिलेगी? उस वहाँ पे आपको कोई मीडियम तो है नहीं, आपको डायरेक्ट सोर्स से ही heat मिल रहा है, ठीक है।
A hot utensil kept away from the flame cools down, it transfer heat to the surrounding by radiations. जब हम जो हमारा बर्तन है, जो फ्लेम हमने पहले फ्लेम के ऊपर रखा हुआ है, ठीक है, पहले वो उसे heat ले लेगा, जैसे हमने कैंडल वाला देखा था, पहले वो heat लेगा, गर्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में क्या है कि जब हम उसे फ्लेम में से साइड से कर, साइड पे कर देंगे, ठीक है, तो उसके बाद में क्या होगा कि वो ठंडा होना शुरू हो जाएगा। ठंडा क्यों होगा? क्योंकि जो उसके पास गर्मी है, heat है, वो क्या करेगा, वो अपने अराउंड उसके सराउंडिंग जो इन्वायरमेंट है उसमें transfer कर देगा heat का, ठीक है। जैसे हमने कैंडल वाला समझा था कि जब हमने उस पर फ्लेम रख, फ्लेम पे जो बीकर है वो रखा हुआ है तो वो heat ले लेगा, transfer फ्लेम टू जो हमारे बर्तन तक हो रही है, ठीक है। उसके बाद जब हमने उसे नॉर्मल टेम्परेचर पे उतार के रख दिया तो उसका वो ठंडा होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। क्यों होगा? क्योंकि जो उसका heat transfer है वो उसके सराउंडिंग एरियाज़ में हो रहा है। आगे देखो, our body too gives heat to the surrounding and receive heat from it by radiation. हमारी बॉडी जो है वो भी हमारे सराउंडिंग एरिया से ही heat को लेती है, ठीक है। वो कैसे रिसीव करती है? रेडिएशंस के थ्रू ही हमारी बॉडी जो है वो heat को प्राप्त करती है, ठीक है। आगे देखो, उसके आगे देखो, all hot bodies radiate heat. जो सभी गर्म बॉडीज़ होती हैं, सोर्सेज होते हैं, वो रेडिएट करते हैं गर्मी को, ठीक है। The when this heat falls on some object, a part of it is reflected, a part of absorbed and a part may be transmitted. जब किसी सोर्स पे एनर्जी जो लाइट रेडिएशंस पे आ रही है तो उसका कुछ पार्ट जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा, कुछ एब्जॉर्ब हो जाएगा, कुछ ट्रांसमिट हो जाएगा, ठीक है। इस प्रोसेस को समझने के लिए मैंने एक सिंपल सा डायग्राम ड्रॉ किया है, देखो इसे। सपोज करो जे हमारा कोई भी एक जो है वो सरफेस है, ठीक है। सपोज ये हमारी अर्थ है, ये हमारा एक सरफेस है। यहाँ से सपोज ये सन है, सन की लाइट्स जो है हमारी अर्थ पे पड़ रही है, अर्थ पे पड़ेगी तो उसकी उसकी कुछ अमाउंट रेडिएशंस की क्या हो जाएगी, ये हमारा अर्थ का जो सरफेस है, आउटर सरफेस है, वो इस चीज़ को एब्जॉर्ब कर लेगा, एब्जॉर्ब्ड पार्ट हो गया ये वाला, ठीक है। उसमें से क्या होगा कि कुछ रेडिएशन जो है वो वापस भी तो जाएगी ना, वापस चली जाएगी, उसे हम बोलेंगे रिफ्लेक्टेड रेज। वो उसका रिफ्लेक्शन हो गया ना, वो रिफ्लेक्शन होगी। जो चीज़ रिफ्ले जो चीज़ यहाँ पे ऑब्जॉर्ब हुई है वो नीचे की ओर आएगी, इसको हम बोलेंगे ट्रांसमिटेड रेज।
ठीक है, आई होप आपको इस चीज़ का क्लियर हो गया होगा कि जो सन से रेडिएशन हमारे अर्थ के आउटर सरफेस पे पड़ रही है, ठीक है, उसका कुछ पार्ट एब्जॉर्ब हो गया, वो ट्रांसमिटेड हो जाएगा, ठीक है, वो नीचे की ओर चले जाएगा। उसके बाद कुछ पार्ट जो है उनका वो बाहर चला जाएगा, उसी, उसके ही ऑपोजिट डायरेक्शन में वो रिटर्न हो जाएगा, उसे हम बोलेंगे रिफ्लेक्टेड, वो रिफ्लेक्शन हो गई उसकी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कौन कौन से इन्होंने यूज़ किए थे देखो। When this heat fall on some object, a part of it is reflected, कुछ पार्ट जो है वो रिफ्लेक्ट हो गया। A part is absorbed and, and a part may be transmitted, कुछ पार्ट जो है उसने एब्जॉर्ब कर लिया, कुछ पार्ट जो होगा वो ट्रांसमिट हो जाएगा। ठीक है, the temperature of object increase due to the absorbed part of heat. जैसे ही यहाँ पे, अ, जो रेडिएशन को वो एब्जॉर्ब करेंगे, ले लेंगे, तो कहाँ क्या हो जाएगा, उसका जो टेम्परेचर है वो क्या करना, बढ़ना शुरू हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा वो। ठीक है, मीन्स कि यहाँ पे जो रेडिएशंस हैं वो आके जमा हो रही है, ठीक है, तो उसका टेम्परेचर लेवल जो है वो भी इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। Why are you advise to you use an umbrella when you go out in sun? जब आप बाहर जा रहे हो सम, ठीक है, गर्मी के मौसम में भी, तो आपको क्यों बोला जाता है, इस चीज़ की एडवाइस क्यों दी जाती है कि आप अम्ब्रेला यूज़ कर लो? इसके लिए भी यही रीज़न आ रहा है कि जो रेडिएशंस है वो आपकी बॉडी तक डायरेक्टली नहीं पहुंच सकेगी, वो आपके अम्ब्रेला का जो आउटर सरफेस होगा वो उस चीज़ को एब्जॉर्ब कर लेगा। ठीक है, अभी उसके आगे देखो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है kinds of clothes we wear in summer and winter. आप डिफरेंट, अ, तरह के जो कपड़े हैं वो समर में एंड विंटर में पहनते हो। आप एक स्पेसिफिक किस्म के कपड़े ही एक स्पेसिफिक सीज़न में क्यों पहनते हो, इसका रीज़न भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो चलो करते हैं start. You know that in summer we prefer light color clothes, in winter we usually wear dark color clothes. Why is it so? Let us find out. आपको पता ही है, आप जानते हो कि हम ज़्यादातर जो, अ, लाइट कलर के जो कपड़े होते हैं वो हम समर्स में पहनना लाइक करते हैं, उसे पसंद करते हैं। ठीक है, विंटर्स में क्या करते हैं हम यूजली डार्क कलर क्लोथ्स को ही प्रेफरली यूज़ करते हैं। बट ऐसा क्यों है, इसको हम फाइंड आउट करते हैं कि एक्टिविटी के थ्रू। तो चलो देखते हैं हमारी एक्टिविटी 4.10। Take two identical tin cans. आपने टू बिल्कुल सेम टाइप के केन्स या फिर कुछ बीकर वगैरह लेके रखो। ठीक है, paint the outer surface one black and one of the other white. एक का जो आउटर सरफेस है उसकी बाहरली जो साइड है वो आपने ब्लैक, उसमें ब्लैक, अ, जो है, अ, उसका सरफेस को पेंट कर देना ब्लैक कलर के साथ, और दूसरे वाले कैन को आप, कैन की जो बाहरली साइड है उसे आपने वाइट कलर के साथ पेंट कर देना है। इसकी फिगर भी आपको दिखाती हूँ 4.12। ये देखो इसकी फिगर दिखाई गई है, containers with black and white surface. ये हमारा कंटेनर नंबर 1 है ये। ये सेकंड है भी, इसकी जो आउटर सरफेस है वो ब्लैक कलर के साथ पेंट की गई है। जो सेकंड वाला है इसकी आउटर सरफेस जो है वो, अ, वाइट कलर के साथ पेंट की गई है। ठीक है, तो चलो देखते हैं आगे। उसके बाद में क्या करना है, pour equal amount of water in each and leave them in the mid day sun for about an hour. उसके बाद में क्या करना है, आपने दोनों में इक्वल अमाउंट ऑफ वाटर की उसमें पुट करनी है, ठीक है, उसमें डालनी है। उसके बाद में उनको जब, अ, अ, दोपहर का टाइम होगा, ठीक है, तब उसे हाफ एन आवर के लिए क्या करना है, या फिर 1 आवर के लिए बाहर रख देना है। Measure the temperature of water in both the canes, do you find any difference in the temperature. उसके बाद में क्या करना है, आपने एक घंटे के बाद उसका, उनका टेम्परेचर दोनों का देखना है कि किसमें क्या वेरिएशन आई है, किसमें क्या हुआ है। ठीक है, क्या आपने उसमें उनके टेम्परेचर में कोई ना कोई डिफरेंस देखा? तो चलो डिस्कस करते हैं। In which can is the water warmer, किस इन दोनों में से कौन से कैन में जो पानी है वो बहुत ज़्यादा गर्म है। You can feel the difference even by touching water in two canes. या आप दोनों केन्स में जो वाटर है उसको टच करके भी आप इस चीज़ का डिफरेंस जो है वो फाइंड आउट कर सकते हो। उसके बाद में देखते हैं हमारी एक्टिविटी 4.11। तो इसमें क्या है ये भी आप देख लो। Fill the two canes used in activity 4.10 with the same amount of hot water at the same temperature, like 60 degree तक। वही है कि जो हमने पहले वाले बर्तन लिए गए हैं, ठीक है, उनका ही जो हमने पहले टेम्परेचर 60 डिग्री पर सेम होना चाहिए हॉट वाटर का। Leave can in a room और इन ए शेड। क्या करना है आपने इन दोनों केन्स को एक रूम में रख देना है या फिर किसी छत के नीचे रख देना है। Note the temperature of water after 10 to 15 minutes. आपने क्या करना है, 10 टू 15 मिनट के बाद उनका टेम्परेचर फिर से नोट करना है। Does the temperature of water in both the canes fall by the same amount. क्या दोनों केन्स में पानी का जो टेम्परेचर है वो इक्वल अमाउंट में ही जो है वो फॉल हुआ है या कम हुआ है? क्या दोनों में सेम ही डिफरेंस आपको दिखा या कोई भी अनदर डिफरेंस दिखा या दोनों में सेम है? इस चीज़ को आपने देखना है। Do these activities suggest to you use the reason why it is more comfortable to wear white or light color clothes in the summer and dark color clothes in the winters? तो ये एक्टिविटी हमें किस चीज़ के बारे में बता रही है, उस चीज़ का रीज़न दे रही है, कारण दे रही है कि क्यों हम जो लाइट कलर के कपड़े होते हैं वो गर्मियों में पहनना ज़्यादा प्रेफरली यूज़ करते हैं एंड जो डार्क कलर के कपड़े होते हैं वो हम विंटर में यूज़ करते हैं। तो चलो देखते हैं इसका रीज़न।
तो देखो स्टूडेंट्स, इसका रीज़न ये लिखा हुआ है, dark surface absorb more heat and therefore we comfortable with dark colour clothes in the winter. जो डार्क कलर के क्लोथ्स होते हैं वो ज़्यादा अमाउंट ऑफ heat को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, इसीलिए हम उन्हें सर्दियों में पहनना पसंद करते हैं। ठीक है, light colour clothes reflect most of the heat that falls on it on and therefore we feel more comfortable wearing them in the summer. जो लाइट कलर के कपड़े होते हैं उन पे कोई रेडिएशन पड़ रही है तो वो उस चीज़ को एब्जॉर्ब नहीं करते, वो उसे रिफ्लेक्ट कर देते हैं, इसीलिए हम गर्मियों में ज़्यादातर जो लाइट कलर के कपड़े होते हैं उनको प्रेफर या पहनना पसंद करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है, देखो कि जो डार्क कलर के कपड़े हैं उन पे रेडिएशंस पड़ी तो उन्होंने एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है, वो इस कैटेगरी में आके उनका काम स्टॉप हो गया, इसीलिए हम हम उन्हें सर्दियों में ज़्यादा प्रेफरली यूज़ करते हैं पहनना। ठीक है, उसके बाद में देखो जो हमारे जो लाइट कलर के कपड़े होते हैं उन पे रेडिएशंस पड़ती हैं, ठीक है, लेकिन वो उस चीज़ को रिफ्लेक्ट कर देते हैं, वो इस कैटेगरी में आ गए, वो ऐसे रिफ्लेक्ट कर देते हैं जो कि उस उन रेडिएशंस को अपने में एब्जॉर्ब नहीं होने देते हैं, इसीलिए हम जो लाइट कलर के कपड़े होते हैं उनको गर्मियों में पहनना पसंद करते हैं। अभी उसके आगे देखो, वुलन क्लोथ्स क्या keeps us warm in winter. जो वुलन के कपड़े होते हैं वो हमें गर्म रखते हैं विंटर्स में। तो चलो देखते हैं इसका भी रीज़न क्या है। In the winter we use woollen clothes cloth. हम जो विंटर का सीज़न होता है तब हम वुलन के क्लोथ को ही प्रेफरली यूज़ करते हैं। Wool is a poor conductor of heat, moreover there is a air trap in between the wool fibres. इसका मतलब क्या है कि जो वूल होता है वो पुअर कंडक्टर होता है heat का, इसमें से heat पास ऑन नहीं हो सकती। ठीक है, जो एयर ट्रैप होती है, जो एयर उस पर अब्जॉर्ब हो जाती है वो वूल फाइबर्स के बिटवीन हो जाती है, इनके बिचकार हो जाती हैं। This air prevents the, prevents the flow of heat from our body to the surrounding. इसका मतलब क्या है कि जो एयर है वो उस चीज़ पे लग गई, वो ट्रैप हो गई, ठीक है, वूल फाइबर पे। उसका मतलब जो एयर है वो किस चीज़ को रोकेगी कि हमारी बॉडी से जो टेम्परेचर है, जो heat है वो बाहर नहीं जा सकेगा। हमारी बॉडी का टेम्प, हम, हमारी बॉडी अगर गर्म है तो उसकी जो heat है वो ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगी, उसकी heat transfer नहीं होएगी सराउंडिंग एरियाज में। सो वी फील वार्म, इसीलिए हम गर्म फील करते हैं क्योंकि हमारी बॉडी को जो heat मिल गई वो बाहर नहीं जा रही, वो हमारे एनवायरनमेंट में, सराउंडिंग में transfer नहीं हो सकती, इसीलिए जो हम, इसीलिए जो हमारी बॉडी की heat है वो हमें गर्म ही फील करेगी।
ठीक है, जो वूल है वो पुअर कंडक्टर है heat का। ठीक है, इसमें से heat पास ऑन नहीं हो सकती, इसीलिए हमारी बॉडी से जो heat है वो हमारे सराउंडिंग एरिया में नहीं जा सकती, इसीलिए हमारी बॉडी जो है वो गर्म फील करती है। Suppose you are given in the choice winter of using either one thick black और two thin blankets join together. Suppose करो कि आपके पास टू चॉइसेस हैं, ठीक है, विंटर यूजिंग एक थिक ब्लैंकेट है आपके पास या फिर दो पतले ब्लैंकेट हैं, दो ज्वाइंट किए गए हैं, ठीक है। What would you choose and remember that there would be a layer of air in between the blankets. तो इनमें से आप कौन सी ब्लैंकेट को यूज़ करोगे? सपोज करो कि आपके पास एक ब्लैंकेट है जो सिंपल है, थिक है, मोटी है, ठीक है। एक सपोज करो कि आपके पास दो ब्लैंकेट्स हैं लेकिन वो एक दूसरे के साथ उनको जोड़ा गया है, ठीक है, सिया गया है, वो वाली हैं। तो आप इनमें से कौन सी प्रेफर करोगे? ऑफ कोर्स उस चीज़ को आप प्रेफर करोगे जिस चीज़, जो चीज़ जो है वो पुअर कंडक्टर है। पुअर कंडक्टर होगी तो वो अपने में से heat को बाहर नहीं जाने देगी, वो हमारे लिए मोर कंफर्टेबल होएगी विंटर के डेज़ में, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, इसके साथ ही हमारी साइंस की बुक का जो जो chapter नंबर फोर्थ है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। इनमें से किसी भी टॉपिक में आपको कोई भी डाउट हो, कुछ क्लियर ना हुआ हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। मैं कोशिश करूँगी कि उस पर फिर सेपरेट वीडियो बना के आपके साथ शेयर करूँ, आपकी प्रॉब्लम को, अ, सॉल्व करूँ। अ, उसके बाद में स्टूडेंट्स जो हमारे ये कीवर्ड्स हैं, हमारी बुक समरी है, ठीक है, चैप्टर्स की समरी है एंड बुक एक्सरसाइज है, उनकी हम एक अलग से वीडियोस बनाएंगे, डिफरेंट वीडियोस बनाएंगे उनके लिए। कीवर्ड्स की वीडियो मैं जल्द ही डालूंगी। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो, कुछ समझ नहीं आ रहा हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। Thank you so much and have a nice day.